हमारे चैनल Sandeep digital hub में आपका हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आपने हमारी पहले video में देखा, Urgent photo दो मिनट में कैसे बनाएं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आज के video में हम आपको बताने जा रहे हैं COVID certificate aadhar card के साइज में कैसे बनाएं। तो आइए सबसे पहले हम COVID certificate download करते हैं, जिसके लिए हम सबसे पहले गूगल पर जाएंगे। हम गूगल पर एंट्री करेंगे cowin dot G O V dot in. ये कोविड की ऑफिशियल साइट है। इसके बाद आप क्लिक करेंगे। अगेन आप रजिस्टर एंड साइन इन का ऑप्शन दिख रहा है। अब आप, अब आप रजिस्टर ऑब्लिक साइन इन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर आपको एंट्री करना है, जिस नंबर से आपने वैक्सीन लगवाते समय रजिस्टर करवाया था। इसके बाद गेट ओटीपी और आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। हमने अपनी ओटीपी रजिस्टर कर दी है। इसके बाद वेरीफाई करेंगे। फिर आपके इस नंबर से जितने भी लोगों को वैक्सीन लगी है सभी का नाम शो हो जाएगा। जिसका भी सर्टिफिकेट आपको download करना है, आपको जाना है उसके नाम के आगे शो सर्टिफिकेट लिखा हुआ है, उस पर क्लिक करना है, देन सर्टिफिकेट को download कर देना है। तो जैसा कि देख रहे हैं हमारा सर्टिफिकेट download हो गया है। अब इसके बाद हम download पे जाएंगे, जिसकी शॉर्टकट की होती है विंडो प्लस ई। आप फाइल एक्सप्लोरर भी बोल सकते हैं। डाउनलोड्स पर। अब इसके बाद ये जो सर्टिफिकेट download हुआ है हमारा, यही सर्टिफिकेट है कोविड का। इसको हम राइट क्लिक करेंगे और इसको ओपन विथ करेंगे फोटोशॉप पे। हम फोटोशॉप एडोब फोटोशॉप सीसी 2019 यूज कर रहे हैं। अब इसके बाद आपको ओके कर देना है। जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा सर्टिफिकेट फोटोशॉप पे ओपन हो चुका है। अब सबसे पहले हम क्या करते हैं कि नया पेज ओपन करेंगे, जिसकी शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस एन होता है। अब इसके बाद आपको यहां से ए फोर साइज ले लेना है। अगर ए फोर साइज आपको दिख नहीं रहा है तो यहां से आप प्रिंट वाले ऑप्शन पे जाएंगे, यहां से ए फोर साइज यहां पर मिलेगा, देन आपको क्रिएट कर देना है।
जैसा कि आप देख रहे हैं ब्लैंक पेज ओपन हो चुका है। अब आप रेक्टेंगल टूल यूज करेंगे जो कि यहाँ पर है, जहाँ पे आपको कर्सर दिख रहा है। आप शॉर्टकट की यू भी यूज कर सकते हैं। हमने यू प्रेस किया, उसके बाद पूरे ब्लैंक पेज पे आप कहीं पर भी डबल क्लिक कर देंगे। इसके बाद एक बॉक्स खुल के आ जाएगा। यहाँ पे लिखा है हंड्रेड पी एक्स, हाइट और विड्थ दोनों ही हंड्रेड पी एक्स हैं। आपको विड्थ को नाइन नाइन्टी कर देना है और हाइट को सिक्स फोर्टी फाइव यूज कर देना है। उसके बाद आपको ओके कर देना है। अब इसके बाद आप मूव टूल वी प्रेस करेंगे। इसके बाद जहां पर आपको इस बॉक्स को ले जाना है अपने अकॉर्डिंग ले जाइए। अब इसके बाद ऑल्ट प्रेस करके इस बॉक्स की एक कॉपी तैयार करेंगे, क्योंकि हमें दोनों साइड कार्ड को बनाना है, इसलिए हमने दो बॉक्स ले लिया है। अब हम वहां पर जाएंगे जहां पर हमारा certificate है, इस पर जाकर के हम क्लिक करेंगे, हमारा certificate ओपन हो जाएगा। अब हम क्रॉप टूल यूज करेंगे जिसकी शॉर्टकट की सी होती है। अब नीचे से क्रॉप करेंगे, जहां वैक्सीन का डिटेल है इसके जस्ट ऊपर तक हम क्रॉप कर देंगे। ये हमारा फ्रंट साइड होगा और इसके बाद हम इंटर प्रेस कर देंगे। अब इसके बाद आपको move tool V again press करना है। हम वी प्रेस करेंगे और लेफ्ट क्लिक करते हुए हम अनटाइटल्ड पेज पर जा करके जो हमारा ए फोर साइज पेज है यहाँ पर ला करके क्लिक रिलीज कर देंगे। इसको एडजस्ट करना है हमें दोनों साइड से और इस बॉक्स में ला करके सेट कर देना है हमें। जैसा कि आप देख रहे हैं विड्थ इसकी एडजस्ट हो चुकी है हमारे फ्रंट साइड की। अब हाइट एडजस्ट करने के लिए आपको कंट्रोल होल्ड करना है और मिडल से लेफ्ट क्लिक को प्रेस करके नीचे के साइड में थोड़ा सा इसे खींच लेना है। इसके बाद हम इंटर प्रेस कर देंगे। अगेन हम certificate पे जाएंगे, जिसके लिए हमें जहां पे certificate लिखा है इस पे क्लिक करेंगे। अब इसके बाद हमें पूरा certificate चाहिए होगा, क्योंकि अब हमें नीचे के साइड का चाहिए, तो हम कंट्रोल जेड प्रेस करेंगे, पूरा हमारा certificate अगेन ओपन हो जाएगा। अब हम बाहर कहीं क्लिक करेंगे, उसके बाद सी की प्रेस करेंगे जो कि हमारा क्रॉप टूल है। इसके बाद हम ऊपर से क्रॉप करेंगे और वैक्सीन डिटेल जो कि हमने पहले इसको छोड़ दिया था बैक साइड के लिए रेडी करेंगे। अब अगेन हम वी प्रेस करेंगे जो कि हमारा मूव टूल होता है। जैसा कि हमने क्रॉप कर दिया है, अब हम इंटर प्रेस करेंगे। इसके बाद हम मूव टूल यूज करेंगे जिसकी शॉर्टकट की वी होती है। हमने वी की प्रेस कर दी है। अब लेफ्ट क्लिक होल्ड करके हम अनटाइटल्ड वाले पेज पे जाएंगे और यहाँ पर ला करके अनटाइटल्ड पेज पर रिलीज कर देंगे लेफ्ट क्लिक को हम। अब इसके बाद अगेन हमको दोनों साइड से इसको रिसाइज कर देना है और ला करके हम अपने बॉक्स के साइज में इसे सेट कर देंगे।
सबसे पहले हम इसकी विड्थ सेट करते हैं। अब अगेन हम कंट्रोल होल्ड करेंगे और इसकी हाइट को नीचे से थोड़ा सा ऊपर के साइड में से खींच देंगे। आप देख रहे होंगे 0.0 डिग्री लिखा हुआ है। ये जैसे ही आपका कर्सर मूव होगा, थोड़ा तिरछा होगा, वो प्लस या माइनस में हो जाएगा। आप एडजस्ट कर लेंगे और जिस समय रिलीज करेंगे आपका 0.0 डिग्री में रहे तो एकदम से एक राइट एंगल में रहेगा और बिल्कुल सीधा रहेगा आपका ये कार्ड। हम रिलीज करते हैं, हमारा कार्ड बनके रेडी हो चुका है। अब हम इसके बाद इस कार्ड को प्रिंट करेंगे, जिसके लिए हम कंट्रोल पी का यूज करेंगे। अब इसके बाद जैसा कि हमारे पास प्रिंटर है कैनन जी ट्वेंटी टेन, अब हम प्रिंट सेटिंग पर जाएंगे। अब जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारा प्लेन पेपर दिख रहा है। आप फोटो पेपर पे सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर उसके बाद ऑटोमेटिक सेट हो जाता है। अगर नहीं सेट हुआ है तो आप अगेन इस एरो पे क्लिक करके फोटो पेपर पे क्लिक करके आप ग्लॉसरी यूज कर लेंगे। और यहाँ से जो ए फोर साइज पेपर नहीं दिख रहा है आपको, यहाँ से क्लिक करके आप ए फोर साइज का पेपर यूज कर लेंगे। अब इसके बाद हम ओके प्रेस कर देंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं कार्ड रेडी हो गया है हमारा। अब हम प्रिंट पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद स्टार्ट प्रिंटिंग, कुछ प्रिंटर में सीधे ही प्रिंट होना स्टार्ट हो जाता है, लेकिन आप स्टार्ट प्रिंटिंग जैसे कि कैनन 2010 प्रिंटर में स्टार्ट प्रिंटिंग पर आपको जाकर के क्लिक करना होता है। जैसा कि आप देख रहे हैं कार्ड हमारा प्रिंट हो चुका है। अब इसको हम कट करके लेमिनेशन करेंगे। जैसा कि हमारा कार्ड अब लेमिनेशन होकर के रेडी हो चुका है, दोनों साइड से आप देख सकते हैं कार्ड हमारा रेडी हो चुका है। अब इस सर्टिफिकेट को आप आसानी से अपने wallet में रख सकते हैं। तो अगर video ये आपको अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।